Hello girls, very good morning. आज हम देखने जा रहे हैं पाठ नंबर नौ, जब तक ज़िंदा रहूँ, लिखता रहूँ। लेखक है विश्वनाथ प्रसाद तिवारी। विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी, जो कि अमृतलाल नागर से बातचीत करते हुए इस पाठ में आपको दिखाई देंगे। यह पाठ एक संवादात्मक पाठ है, जिसमें जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है, ये है हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार अमृतलाल नागर जी और इनकी मुलाकात यानी कि इंटरव्यू ले रहे हैं विश्वनाथ प्रसाद तिवारी, जिनका जन्म हुआ 1941 देवरिया, उत्तर प्रदेश में। विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी हिंदी जगत के जाने माने कवि, लेखक और संपादक थे। इनकी कुछ कृतियाँ हैं, फिर भी कुछ रह जाएगा, अज्ञेय पत्रावली, अंतहीन आकाश, अमेरिका और यूरोप में एक भारतीय बन इत्यादि। प्रस्तुत साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू में विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी ने नागर जी से तत्कालीन सामाजिक, राजनीतिक परिस्थितियों, लेखकों आदि के बारे में अनेक प्रश्न पूछे हैं। इन सभी का जीवन एवं लेखन पर कितना और किस तरह का प्रभाव पड़ा, इसे इस साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के माध्यम से जानने का प्रयास किया है। तो चलिए बढ़ते हैं पाठ की तरफ। तिवारी जी का पहला सवाल नागर जी से। नागर जी, मैं आपको आपके लेखन के आरंभ काल की ओर ले चलना चाहता हूँ। जिस समय आपने लिखना शुरू किया, उस समय का साहित्यिक माहौल क्या था? किन लोगों से प्रेरित होकर आपने लिखना शुरू किया और क्या आदर्श थे आपके सामने? तिवारी जी का पहला प्रश्न था कि लिखने के लिए आपको प्रेरणा देने वाले कौन थे, आपके गुरु कौन थे, उस समय साहित्यिक माहौल कैसा था? तो नागर जी का जवाब था, लिखने से पहले तो मैंने पढ़ना शुरू किया था। यानी कि वे बताते हैं कि लेखन कार्य मैंने बाद में प्रारंभ किया। शुरुआत में उन्होंने कई सारे लेखकों के पुस्तक, उपन्यास, कहानियाँ पढ़ी है, जिनके बारे में इस पैराग्राफ में आपको दिखाई देगा। उन्होंने क्या कहा है देखो तो, आरंभ से कवियों को ही अधिक पढ़ता था, यानी कि बहुत सारी कविताएं मैंने शुरुआत में पढ़ी। स्नेह जी, अयोध्या से उपाध्याय की कविताएं ज़्यादा पढ़ी। छापे का अक्षर मेरा पहला मित्र था। कविता में सबसे पहली कविता छापे का अक्षर, इस पर उनकी मतलब उन्होंने पहली बार ज़्यादा पढ़ी थी। घर में दो पत्रिकाएं उनके पितामह मंगाते थे, एक थी सरस्वती और दूसरी थी गृहलक्ष्मी। पत्रिकाएं जो कि हफ्ते में या मंथली मासिक पत्रिकाएं आती है उसी प्रकार से। उस समय हमारे सामने प्रेमचंद का साहित्य था, कौशिक का था। ये सारे लेखकों के नाम अब जो आगे आएंगे, प्रेमचंद, कौशिक, बंकिम, जिनके उपन्यास उन्होंने पढ़े। शरद चंद्र को बाद में, ये शरद चंद्र भी लेखक थे। प्रभात कुमार मुखोद्दप मुखोपाध्याय, ये भी एक लेखक है, जिनका कहानी संग्रह देशी और विलायती 1930 के आसपास नागर जी ने पढ़ा था। उपन्यासों में बंकिम के उपन्यास 1930 में ही पढ़ डाले। आनंद मठ, देवी चौधरानी और एक राजस्थानी थीम पर लिखा हुआ उपन्यास उसी समय पढ़ा था। यानी कि नागर जी ने बताया है कि कौन कौन से लेखकों के कुछ उपन्यास, कविताएं उन्होंने कब पढ़ डाली थी, बहुत पहले, जबकि उन्होंने लिखना आरंभ नहीं किया था। फिर तिवारी जी का अगला सवाल है उनके लिए, क्या यही लेखक आपके लेखन के आदर्श रहे? नागर जी ने कहा, नहीं, कोई आदर्श नहीं, केवल आनंद था पढ़ने का। यानी कि नागर जी ने कबूल किया है कि उन्हें पढ़ने से बस मन का आनंद मिलता था, ये उनके आदर्श नहीं थे। सबसे पहले कविता फूटी साइमन कमीशन के बहिष्कार के समय 1928-1929 में, जबकि साइमन कमीशन यह इतिहास की एक घटना है जिसके बारे में आप ज़्यादा जानते हैं। जब लाठीचार्ज हुआ था, इस अनुभव से ही पहली कविता फूटी और उस कविता का नाम था कब लो कहो लाठी खाए। इसे ही लेखन का आरंभ मानिए। यानी कि बंकिम चंद्र की सबसे लेखन कार्य में पहली कविता थी जिसका नाम उन्होंने बताया है कब लो कहो लाठी खाए, जो उन्होंने साइमन कमीशन के बहिष्कार के समय 1928-29 में लिखी थी। तिवारी जी का अगला प्रश्न है, इस घटना के बाद आप राजनीति की ओर क्यों नहीं गए? यानी कि आप पॉलिटिक्स या फिर राजनीति से जुड़े क्यों नहीं? नागर जी का जवाब देखिए, नहीं गया क्योंकि पिताजी सरकारी कर्मचारी थे। उन्नीस सौ उनतीस के बाद मेरी रुचि बढ़ी पढ़ने में और सामाजिक कार्यों में भी, लेकिन मेरी पहली कहानी छपी 1933 में अपशकुन। तुम्हारे गोरखपुर के मन्न द्विवेदी लिख रहे थे उन दिनों। चंडी प्रसाद हृदयेश थे, उनकी लेखन शैली ने मुझे बहुत प्रभावित किया। इस प्रकार से नागर जी ने बताया है कि राजनीति में जाने का मेरा विचार उस समय नहीं था क्योंकि मेरे पिताजी सरकारी कर्मचारी थे और आप जानते थे अंग्रेज़ों के ज़माने में जो भी सरकारी काम या कर्मचारी कर कर्मचारी काम करते थे, अगर वे अंग्रेज़ों के खिलाफ ही बगावत करें तो फिर उन्हें नौकरी से हाथ धोना पड़ता। और इसीलिए नागर जी बता रहे हैं कि पिताजी सरकारी कर्मचारी थे, इसलिए मैं राजनीति में नहीं गया। आगे देखते हैं।
तिवारी जी का अगला प्रश्न है नागर जी से, क्या उन दिनों आप पर गांधी जी के व्यक्तित्व का भी कुछ प्रभाव पड़ा? यानी कि गांधी जी जिनका नेतृत्व हमने देखा है कि आज़ादी के लिए उन्होंने बहुत सारे आंदोलन छिड़े हैं, तो क्या उनका प्रभाव आप पर पड़ा? नागर जी का जवाब, हाँ, निश्चित रूप से पड़ा। पिताजी ने आंदोलनों में भाग लेने से रोका, वह रोकना ही मेरे लेखन के लिए अच्छा हुआ। यानी कि नागर जी बता रहे थे कि गांधी जी के व्यक्तिमत्व का प्रभाव मुझ पर पड़ा और मैं राजनीति में जाना चाहता था, जो कि हमारे देश पर अंग्रेज़ों का राज था। अंग्रेज़ों को भगाने के लिए कई सारे आंदोलन छिड़े हुए थे, लेकिन पिताजी ने मना किया, इसलिए मैं उस आंदोलन में भाग न ले सका और शायद उसी कारण मेरी रुचि लेखन की तरफ ज़्यादा बढ़ गई। फिर तिवारी जी ने कहा है, आपके लेखन में गरीबों के प्रति जो करुणा है वह किससे प्रभावित प्रभावित है? जवाब मिला है, वह तो अपने समाज से ही उभरी थी। मेरी पहली कहानी प्रायश्चित इसका प्रमाण है। हमारे पारिवारिक संस्कार भी थे। मेरे पिताजी में एक अद्भुत गुण था, वे किसी के दुख दर्द में तुरंत पहुंचते थे। इसने मुझे बहुत प्रभावित किया। गर्ल्स, पेज नंबर 83 पर हम देख रहे हैं फर्स्ट पैराग्राफ, जिसमें नागर जी ने क्या बताया है कि मैंने जो पहली कहानी लिखी उसका नाम है प्रायश्चित। हमारे पारिवारिक संस्कार जो थे वो कुछ इस प्रकार थे जो मुझ में बसे हुए थे। पिताजी में जो अद्भुत गुण था कि वे किसी के भी दुख और दर्द में तुरंत मदद करते थे और यही शायद स्वभाव नागर जी में भी देखने मिल रहा था। तिवारी जी का अगला सवाल, उस समय तो क्रांतिकारी आंदोलन भी हो रहे थे, क्या उनका भी आप पर कुछ प्रभाव पड़ा? यानी कि समाज, देश को, हमारे भारत देश को अंग्रेज़ों से आज़ाद कराने के लिए कई सारे आंदोलन छिड़े हुए थे और इस आंदोलनों का आप पर कुछ प्रभाव पड़ा क्या? नागर जी ने क्या जवाब दिया देखो तो, उसी से तो पिताजी ने डांटा और रोका। काकोरी बमकांड हो चुका था। 1921 से आंदोलन तेज हो गए थे। गर्ल्स, क्या है यह काकोरी बम कांड? इतिहास में काकोरी बम कांड का बड़ा महत्व बड़ा महत्व है। यह एक महत्वपूर्ण घटना थी। इनका उद्देश्य क्या था देखो तो, अंग्रेजी शासन के विरुद्ध लड़ाई करने के लिए सरकारी खजाना लूटना और उन पैसों से हथियार खरीदना। इस घटना से लोगों ने क्रांतिकारियों के प्रति अपना रवैया बदला। क्रांतिकारी यानी जो कि अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत करते थे, खुली लड़ाई खेलते थे। 7 मार्च 1925 को कहीं से भी धन प्राप्त न होने की स्थिति न होने की स्थिति में राम प्रसाद बिस्मिल और उनके 10 साथियों ने दो लूट को अंजाम दिया।
उन्होंने सरकारी खजाना लूटना चाहा, लेकिन हाथ में कुछ पैसा नहीं था, इसलिए उन्होंने दो डकैतियाँ डाली। परंतु इस लूट के दौरान दो व्यक्ति मौके पर मारे गए और जिसके कारण राम प्रसाद बिस्मिल की अंतरात्मा को बहुत ठेस पहुँची और उन्होंने तय किया कि वे सिर्फ सरकारी खजानों को ही लूटेंगे, अमीर घर पर डकैती नहीं डालेंगे। तो काकोरी ट्रेन की डकैती इस प्रयास में इन क्रांतिकारियों का पहला कदम था। काकोरी यह एक ट्रेन का नाम था जिस ट्रेन में सरकारी खजाना जा रहा था। 9 अगस्त 1925 को शाहजहाँपुर शहर के रेलवे स्टेशन पर राम प्रसाद बिस्मिल और उनके नेतृत्व में कुल 10 लोगों ने काकोरी ट्रेन को लूट लिया, जिसमें सरकारी खजाना था और आगे जाकर इतिहास में यही काकोरी बम कांड नाम से प्रसिद्ध हो गया। तो मुझे लगता है काकोरी बम कांड अभी आपको समझ में आया। तिवारी जी ने फिर से सवाल पूछा, क्या सामाजिक आंदोलनों जैसे आर्य समाज का भी आप पर कुछ प्रभाव पड़ा? यानी कि उन्होंने कहा है कि उस समाज के समाज, उस समा, उस समय के समाज का, आर्य समाज का आप पर कुछ प्रभाव पड़ा क्या? नागर जी का जवाब क्या था देखो तो, आरंभिक असर है थोड़ा ज़रूर। मेरे पिताजी में एक अच्छी बात थी कि उन्होंने मुझे सामाजिक आंदोलन में जाने से नहीं रोका। यानी कि नागर जी ने कबूल किया कि पिताजी ने मुझे राजनीति में जाने से रोका, लेकिन सामाजिक हित के लिए जो आंदोलन छिड़े हुए थे उसमें मदद करना या उसमें जाने से उन्होंने मुझे नहीं रोका। जैसे जवाहरलाल नेहरू से मेरी भेंट 1933 में हुई। उनकी माँ मेडिकल कॉलेज में दाखिल थी और उसी समय मेरा छोटा भाई भी वहाँ दाखिल था। नेहरू जी जेल में थे। उनकी माँ के पास कुछ कश्मीरी लोगों को छोड़कर कोई आता जाता नहीं था। मैं उनकी माताजी के पास रोज़ जाता था और पंडित जी जब जेल से छूटे तो मेरी उनसे वहीं पर भेंट हुई, जो प्राय होती रहती थी। उनसे खूब बातें होती थी हर तरह की। इस प्रकार से नागर जी ने कबूल किया है कि सामाजिक आंदोलन जिसमें जवाहरलाल नेहरू, उनकी माँ, इनसे भी उनकी मुलाकात हो गई थी। और इस प्रकार से जब जवाहरलाल नेहरू जेल से छूटे तो उनकी मुलाकात हुई, उनसे कई सारी बातें हुई। ये एक प्रकार से सामाजिक आंदोलन था जिसमें वे अपने इस प्रकार से उन्होंने किस प्रकार सामाजिक आंदोलन में योगदान दिया उसका जिक्र वे कर रहे हैं। फिर तिवारी जी का अगला सवाल है, आपका पहला उपन्यास कौन सा है? नागर जी ने बताया, पहला उपन्यास लिखा 1944 में महाकाल, जो छापा 1946 में बंगाल से लौटकर इसे लिखा था। उनके पहले उपन्यास उपन्यास का नाम था महाकाल और जो 1946 में छपकर बाहर प्रदर्शित हुआ, प्रकाशित हुआ था। तिवारी जी का अगला सवाल, क्या यही बाद में भूख नाम से प्रकाशित हुआ? तो नागर जी ने जवाब दिया हाँ। तिवारी जी का अगला सवाल, नागर जी आप अपने समय के कौन कौन से लेखकों के संपर्क प्रभाव में रहे? इस प्रकार से नागर जी से तिवारी जी की बातचीत चल रही है और वे उनसे सवाल पूछ रहे हैं, जिस सवाल के जवाब देते हुए नागर जी ने कहा कि महाकाल उनका पहला उपन्यास था और उसके बाद भूख नाम से वह प्रकाशित हुआ था। गर्ल्स, धन्यवाद।